हेलो दोस्तों आप लोग का स्वागत है आए देखते हैं यूपी पीसियस 2017 का यह फाइनल पार्ट है फोर्थ पॉर्ट है कुछ कुछ कुछन इसमें रह गया थे वह कुछन आए देख लेते हैं तो यह आप लोग 2018 का जो है प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं वीडियो यह 2017 का है इसके बाद 2016 का आएगा अभी इसमें पार्ट वाइज है सारे डिस्क्रिप्शन इनाल्सिस के साथ है तो देखते हैं पहला निम्न बिदेशी यात्रियों में से किसने जहांगीर के सासनकाल में जो है भारत की यात्रा के थी इसमें है फादर एंथोनी मांसरेट है फ् फ्रांक वाइस बर्णियर है तो कौन यात्री था जिसने जहांगीर के सासनकाल में यात्र के थी तो यह थे बी आंसर साहिए फ्रांसिसको पलसर्ट याद रखिएगा अब आएए देख लेते हैं अकबर की समय आने वाले विद्यसी यात्री कौन थे फादर इंथोनी मांसरेट क्या थे पूर्टगाली थे याद रखिए राल फिंच आये थे जो यात्री आये था इसमें अकबर के सासनकाल में कौन अंग्रेज था अब आईए देखते हैं जह जहां गिर के सासनकाल में इसके बाद आया थे अंग्रेज थे फ्रांसिस्को पुछा गया था सर्ट टॉमस जो है अंग्रेज आया थे 1615 में बिलियम हॉकिन्स यह भी अंग्रेज पिटर मुंडी या थे कहां था इताली था इताइलियन और इसके बाद जीन बैटिस्ट ट्रैविनियर क्या था फ्रांसिसी था अब इसका फ्रांसिस सब्सक्राइब नियर्ण और मैं देशन देखते हैं अगबर के सासनकाल में दक्कन में निम्न पधितियों मेंसे कौन सभू भूराजस वसूली का प्रचली ताधार था कनकूट है हलकी संख्या है जब्त है गल्ला वक्सी है तो कौन सा इसमें था दक्कन के छेत्र में भूराजस प्राली के लिए तो हलकी संख्या दक्कन के छेत्र में अकबर के सासनकाल पे जो है हलकी संख्या के आधार पर भूराजस स्वसूला जाजा था तो याद रखिएगा आई यह आगला कोशन देखते हैं इसमें सुमिलित करना है इसमें सुची व्यान सुची तो गांधार कला किसे संब्दी थी गांधार कला जो है कुसार से संब्दी थी गांधार कला किसे संब्दी थी कुसार कल से अब इसके बाद ह जूनागर सिलाले, जूनागर जो है, रुद्रदामन से समझनी थे, मिलिन्द पनहों जो है, मिनांडर से, और तक सिलाले की समझनी से, पतिक से समझनी थे, तो इसमें देखिए, गांधार कला का है, कुसार से है, तो इसमें है, A का है, तीसरा, अब इसके बाद देखिए, A का क्या है चौथा है बी के चौथा मिलिंद पनहों है सी का क्या है पहला है और डी का क्या है दूसरा है इसमें सी आंसर सही है तो याद रखिए एक बार फिर से देख लेते हैं गांधार क्लक किसी समझनी थी कुसान कार्ट से जूनागर सिले लेक रुद्रदामन मिलिंद पनहों जो है मिनांडर तस्लिया सिल्या लेक पतिक तो याद रखिएगा इसका अंसर काउंसा है सीए अब आई ये देख लेते हैं इसमें अगला तीर्थांकर दिये गए हैं और प्रतिमा लच्छर दिये तो देखिए आदिनाथ है मलिनाथ है पार्सोनाथ है संभवनाथ है इधर ब देख लेते हैं देखिए आदिनाथ का क्या था आदिनाथ का ब्रिसब मलिनाथ का क्या था मलिनाथ का जलकलस पार्सोनाथ का क्या है सर्भ और संभवनाथ का क्या है अस्व तो पहले का क्या है पहले ये option हड़के पहले का पहला है मलिनाथ का जलकलस है दूसरे का क्या है चो पार्सुनात का सर्प है संभावनात का अस्व है अब आईए देख लेते हैं जो तिर्थांकर जो इंपॉठे जाते हैं अक्सर एक्जामीन पूछे तिर्थांकर प्रत्मल अच्छन उनके तेकिए रिसब्थ देव जो है संपार्ट यह संपार्स पार्सुनात हो अलग है तो संपार्स क्या है स्वास्ति के сам ती संपार्स नम ह्यों 11ज नम इनार्थ या नाम कंद जाना में था पर फ्यार्सिनेमी क्या था our यह जो important का याद रखेंगे गाई रिसब देव का क्या है अजीदनात का हाथी है संभोनात का घोड़ा है संपार्स का स्वास्तिक है सांती का हिरन है नाम क्या है निलकमल है अरिस्टी नेमी का क्या है संख है और पार्सोनात का सर्प है महावेर का सिंगित नअ जयाद रखिए गया अब देखेए छटी सताब्दी का मत्स्य महा जंपत इस्थित कहां पाश्मित्र प्रदेश में राजस्थान में बुंदिलखंड में रुहिलखंड में तो छटी इसकी राज़दानी क्या थे बिराटने अब आए देख लेते हैं सुल हाजन्द्पतों के बारे में सुलह महा जन्दपतों का उल्लेक कहां मिलता ہے यह तो बहुत गरंथ के अंगुततर निकाव Four arch c कोईशन पूछा जा चुका है, अब आईए 16 महाजनपतों का देख लेते हैं राजधानी, कासी के क्या थी, वारांसी, कौसल का स्रावस्ती, अंग की, चमपा, मगध की, गिरीब्रज राजगरी, वज्जी की क्या थी, वैसाली बिदेह मिथल्या, मल्ल की की थी, कुसावती, चेदी की क्या थी, सक्तिमती, वज्ज की क्या थी, कौसामबी, कुरू की क्या थी, इंद्रपस्त, अब देखिए, पांचाल में एक उत्तरी पांचाल था, उसकी राजधानी थी, आईचेचछत्र, और इसकी बाद दच्छरी पांचाल की राजधारी की थी, काम पर लिए, मत सिखा जो कोश्चन पूछा गया था बिराटनगर सुरसेन का मतुरा असमक जो है पोटली ये पोतन ये दच्छिड भारत का गोदावरी नदी की किनारिक कीवल एक सोला महा जन्पदों में एक महा जन्पथा इसी याद रखीगा अवंती की राजदानी उज्जैनी महास्मत अब इसकी बाद है गांधार का तक्सिल्या कंबोज का हाटक अब इसमें चीज़ और याद रखना सूला महा जन्पदों में जो सबसे सक्षाली जन्पथा महा जन्पथा मगध अब देखिए सूला महा जन्पदों में असमक जो है कीवल एक ऐसे जन्प दच्छिड भारत म अब आई अगला देखते हैं जोन्पूर राज जी का अंतिम सासक कौन था जोन्पूर राज जी का अंतिम सासक मुहमद सा मुबारक सा इबराहिम सा और हुसें सा तो कौन था इसका हुसें सा जोन्पूर राज जी का अंतिम सासक कौन था हुसें सा था तो अब आई देख ल लेंकिन इसके बाद क्या हुआ या बा Android 45 में मलेक सरवर ने जौनपूर संथापणा किया हुआ जैन्पूर 85 वर्सिन तक चला था जब दिली स्थानत में जो हुआ पहलू लोदी शाल किया दो कि दो स्थापक हुसेन साह को हरा कर जो है इसको दिल्ली सुलतनत मिला लिया इतना याद रखिए अब देखिए जौनपुर को पूरु का सिराज भी कहा जाता है भारत का सिराज कहा जाता है यह भी याद रखिएगा इंपोर्टेंट है अब आई इसमें देख लेते हैं बराबर पह पहाड़ी की कुल चार गुफाएं हैं तीन गुफाओं की दिवर्प असोक के सिलाले कुद किंड है यह अभिलेक इन गुफाओं को अजीवकाओं को समर्पित होने का उल्लेक करते हैं यह अभिलेक छठी सताबदी पूरु की है तो देखिए इसमें कौन सा गलत है तो बनाबर की पहाड़ी में चार गुफाएं ही साही है अब तीन गुफाओं की दिवर्प असोक के सिलाले कुद के निवी साही है यह गुफाएं जुअ है आजीवकों के लिए बनवाया था असोक ने तो याद रखिए को अब आई यह देख लिते हैं इनके बारे में देखि सुदामा बेसु जोपरी यह चार गुफ़ां थी याद रखिएगा अब आई अगला देखते हैं निमलिखित में से किस सैलकृत गुफ़ा में 11 सिरों के बोधिसत्त का अंकर मिलता है अब आई जान लेते हैं देखिए मुंबई पूछा जाता है किस दियूप पर बसा हुआ ह मुंबई सहर में संजेगाधी राष्टी उद्यान का भाग ही कनहिरी गुफ़ाएं और मुंबई सहर में क्या है संजेगाधी राष्टी उद्यान का पार्ट ही है उसी का भाग है कनहिरी की गुफ़ाएं अब कनहिरी की गुफ़ाएं प्राचीन नाम जिसको जाना जाता है ये कानहा सायल है किसनागरी है और कानहागरी इनको प्राचीन नाम पूछे जाता है तो कनहीरी की गुफाये जो है बहुत दिका प्रमु कींद्र भी थी कनहेरी पर एक ही पहाड़ी में जो 90 गुफाएं बनाई गे हैं और कनहेरी की गुफाएं थी इनका निर्मार हुआ था ये तीसरी सतापदी की मध्यपूर में हुआ था अब देखिए एक इंपोर्टेंट है कनहेरी की 90 गुफाओं में से जो गुफा नंबर 41 है वो किसके हो जाएं और ग्यारा मुख हैं अब आए अगला कोस्चन देखते हैं रिग बेद के कई परिछेदों में प्रिवक्त अगहन्य सब्द कि सम्दार भी था पुजारी के लिए इस्तरी के लिए गाई के लिए ब्रामड के लिए तो अगहन्य किसके लिए कि सब्द संबनतांद स्वराज दाल का समर्थन किया तो केंदरी बिधान सभा में स्वराज दाल का समर्थन किया था यह थे मुहम्मद अली जिन्ना यह आंसर साहिए तो देखिए नौबर 1923 में बिधान सभा परिशिदों में चुना हुए थे तो केंदरी बिधान सभा में 101 निर्वाचिस सीटों में 42 सीटों पर स्वराज पार्टे की जीत हुई थी तो यह इतने कोश्चन थे यह 2017 का पेपर इनाल्सिस कंप्लेट हो चुका अब 2016 का अपलोड करूंगा थेंक्यू फ़र वाचिंग आप लोग कमेंट में कुछ कमेंट लिखना चाहते हैं तो लिख सकते हैं और लाइक डिसलाइक कर सकते थेंक्यू फ़र वाचिंग मिलते हैं नेक्ट वीडियो मिलते हैं लिख सकते हैं सत्के भी